Hello guys, welcome back to my YouTube channel. तो गाइज आज हम बात करने वाले हैं आपके लुक्स के बारे में। मतलब हम सब कितना कुछ करते हैं कि हम अट्रैक्टिव दिखे, हम कितने कपड़े बदलते हैं, हम कितने अपने बाल सेट करते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं, हम बहुत कुछ करते हैं, पर हमें लास्ट में लगता है नहीं यार मैं आज इतना अच्छा नहीं दिख रहा हूँ। तो आज मैं आपको ऐसी चीज़ें बताने वाला हूँ कि पाँच मिनट में ही आप अपना लुक एकदम इंक्रीज़ कर सकते हैं। मतलब आप पाँच मिनट नहीं, पाँच मिनट में ही अपना अट्रैक्टिव लेवल यहाँ से यहाँ तक ले जा सकते हैं। तो गाइस इस वीडियो को एंड तक देखिए, इसमें आपका ही फ़ायदा है। तो guys let's get into it. तो गाइस अब चलते हैं टिप नंबर वन पे। टिप नंबर वन ये है कि आपके चेस्ट हेयर, बैक हेयर और जो कान पे हेयर आते हैं, मतलब आपके ईयर पे यहाँ पे जो हेयर आते हैं वो कंट्रोल में रहने चाहिए। अगर आप ये तीनों चीज़ें कंट्रोल कर पा रहे हैं तो फिफ्टी परसेंट अट्रैक्टिव तो आप अभी से लगने लगे। तो आपको चेस्ट हेयर होने चाहिए, पर इतने भी नहीं कि आपके टी शर्ट से बाहर निकल रहे हैं। और आपको बैक हेयर भी कंट्रोल में रखने चाहिए। बैक हेयर आपको लग रहा होगा कौन देख रहा है, पर अगर आपने टी शर्ट पहनी है तो आपको पता नहीं होगा, पर यहाँ पे पीछे से कोई बाल बाहर निकल रहे होंगे तो वो भी अच्छा नहीं लगेगा। और आपके ईयर के बाल ग्रो कब होंगे, जब आपको बहुत ज़्यादा पसीना आ रहा होगा और आप साफ़ नहीं कर रहे होगे, आपको लग रहा है ईयर कौन साफ़ करे भाई, पर आप फेस धो रहे हो तो आपको ईयर को भी ऐसे मतलब साफ़ करना है, तो उससे आपके ईयर हेयर नहीं उगेंगे। तो गाइज़ इस तरह से आप फिफ्टी परसेंट अट्रैक्टिव तो अब बन ही गए हैं। तो गाइज़ अब चलते हैं टिप नंबर टू पे। टिप नंबर टू ये है कि आपको अपनी बियर्ड और मूछें परफेक्टली ग्रूम रखनी चाहिए। मतलब आपने चेस्ट हेयर, बैक हेयर और ईयर हेयर, इन तीनों चीज़ों को तो कंट्रोल कर लिया, अब आप फिफ्टी परसेंट अट्रैक्टिव लग रहे हैं। और अगर आपने बियर्ड और मूछों दोनों को भी कंट्रोल कर दिया तो आप सेवेंटी परसेंट अट्रैक्टिव अब लगने लगे हैं। तो गाइज़ ये चीज़ मत भूलना कि आपकी बियर्ड अगर लंबी है तो भी आपको परफेक्ट ग्रूम तो करना है। मतलब आपकी बियर्ड लंबी है तो आप सोच रहे होंगे कि यार लंबी बियर्ड है मैं ग्रो ऐसे ही करने देता हूँ, तो नहीं, आपको परफेक्ट शेप में ग्रो करनी चाहिए। अगर आपकी पैची बियर्ड है, जैसे मुझे आप देख सकते हैं मुझे परफेक्टली ग्रो नहीं हो रही है बियर्ड, तो उस टाइम आप क्या करोगे, तो आप ऐसे फ्रेंच कट करा दीजिए। पर मतलब आपकी बियर्ड परफेक्ट आ नहीं रही है फिर भी आप ग्रो कर रहे हैं तो वो अच्छी नहीं लगेगी। आप ट्रिम कर दीजिए एक बार, तो दूसरी बार आपकी बियर्ड परफेक्ट आएगी। और अपनी मूँछों को भी परफेक्ट रखना। आपने देखा होगा कि हमारी मूँछें जो लंबी होती है तो हमारे लिप्स पर आ जाती है, तो आपको ऐसा मिस्टेक नहीं करना चाहिए कि आपकी मूँछें लंबी हो रही है तो आप एक कोम लीजिए, ऐसे मूँछें अपने नीचे लाइए और जो भी मूँछें आपके लिप्स पर आ रही है उतने पार्ट को ट्रिम कर दीजिए या सीजर से कट कर दीजिए। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि आपकी मूँछें और बियर्ड परफेक्टली ग्रूम होने चाहिए। अब आप सेवेंटी परसेंट तो अट्रैक्टिव हो गए हैं। अब चलते हैं टिप नंबर थ्री पे।
तो गाइस अब चलते हैं टिप नंबर थ्री पे। ये टिप नंबर थ्री आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये आपके बालों के बारे में है। मतलब आप देख सकते हैं मेरे बाल बहुत कर्ली वीवी और बहुत लंबी हो गए, लंबे हो गए, लंबी क्या लंबे हो गए। तो गाइज़ आप ये चीज़ का ध्यान रखें, आपके बाल बहुत ज़्यादा लंबे नहीं होने चाहिए। मेरे बाल इसलिए लंबे हैं क्योंकि आगे मेरा एक वीडियो आ रहा है, उसके लिए मैं लंबे कर रहा हूँ, आपको पता चल जाएगा सून कि वो वीडियो किसके बारे में है। तो गाइज़ आप मेरी जैसी मिस्टेक मत करना, मतलब मैं तो ये पर, मेरा एक पर्पज़ है उसके लिए ग्रो कर रहा हूँ। आप अपने बाल कट करने जा रहे हो तो आपको एक फ़ोटो लेके जाना है कि भाई मुझे इसके जैसे बाल कटाना है, इसके जैसे कटाना है, ये सब आपको पहले से बता देना चाहिए कि मुझे यहाँ पे स्किन फेड कराना है दोनों तरफ या एक तरफ, ये सब चीज़ें आपको उसको बतानी है। आप ये मत कह देना कि भाई तुझे जो अच्छा लगे वो कर दे। आप ये चीज़ ध्यान रखना कि आपकी हेयर स्टाइल आपको डिसाइड करनी है, वो बार्बर को नहीं। तो गाइज़ अब आपने अपने बाल कटा दिए, चेस्ट हेयर ये सब कंट्रोल कर दिया, तो अब आप अस्सी परसेंट तो अट्रैक्टिव लग रहे हैं। अब आपको बीस परसेंट ही अट्रैक्टिव लिखना है, तो आप गारंटी मतलब हंड्रेड परसेंट अट्रैक्टिव दिखेंगे। तो गाइज़ अब चलते हैं टिप नंबर फोर पे। टिप नंबर फोर ये है कि आपको अपना माउथ परफेक्ट रखना है, मतलब आपके माउथ में से स्मेल नहीं आनी चाहिए, कुछ भी बदबू नहीं आनी चाहिए। आपने ऑनियन खाया है या फिर गार्लिक खाया है, कुछ भी चीज़ की आपके मुंह में से बदबू नहीं आनी चाहिए। तो आप परफेक्टली सुबह ब्रश कीजिए और अपने साथ हर रोज़ मतलब एक माउथ फ्रेशनर रखिए। माउथ फ्रेशनर रखने से अगर आप बाहर जा रहे हैं, किसी से मिल रहे हैं, अपनी गर्लफ्रेंड से, क्रश से, तो आपको अच्छा नहीं लगेगा कि आपके मुंह में से बदबू निकल रही है। तो आपके माउथ फ्रेशनर आपके साथ हमेशा होना चाहिए। चलो आप अपने क्रश के साथ मिलने जा रहे हो और उसके मुंह में से बदबू आ रही है तो आपको भी अच्छा नहीं लगेगा, मतलब ये जाहिर सी बात है। तो आपको भी ध्यान रखना है कि आपके मुंह में से बदबू ना आए, वरना उसको भी अच्छा नहीं लगेगा। तो अब आपने ये माउथ फ्रेशनर रख लिया तो आप नाइन्टी परसेंट अट्रैक्टिव लग रहे हैं। अब जो टेन परसेंट बाकी है उसके लिए हम चलते हैं टिप नंबर फाइव पे। तो गाइज अब चलते हैं टिप नंबर फाइव पे। तो गाइज टिप नंबर फाइव ये है कि आपको अपने क्लोथिंग पे ध्यान रखना है। मतलब आपने नाइन्टी परसेंट काम कर लिया, अब आप नाइन्टी परसेंट अट्रैक्टिव दिख रहे हैं, पर आपने लास्ट टेन परसेंट पे ही ध्यान नहीं दिया तो आपका नाइन्टी परसेंट कुछ फ़ायदा नहीं होगा आपके नाइन्टी परसेंट अट्रैक्टिव दिखने का। तो गाइज़ ये टेन परसेंट को आपको बहुत ध्यान से सुनना है और आप ये टेन परसेंट को मतलब यूज़ करिए, मैं जो आप आपको टिप देने वाला हूँ वो। तो guys trending fashion channel is all about your clothing. तो क्लोथिंग पे मैंने बहुत सारे वीडियो दिए हैं, मैंने सजेशन पे दिया है एक वीडियो, तो गाइज़ और डिस्क्रिप्शन में भी मैंने दिया है, वो वीडियो देखना ना भूले। और गाइज़ मैं अब आपको एक टिप देने वाला हूँ, trending fashion टिप। वो टिप को आप ध्यान रखें कि अगर आप शॉपिंग करने जा रहे हैं तो आपने देखा होगा कि बाहर बहुत सारे डमी लगाए हैं, मतलब कि डमी लगाए जिसके ऊपर क्लोथ्स लगाए उन लोगों ने। तो क्लोथ्स क्यों लगाए उन लोगों ने कि आपको अट्रैक्ट करे, और अट्रैक्ट कब करेंगे, जब वो क्लोथ्स अच्छे होंगे। तो गाइज़ ये चीज़ ध्यान रखनी है कि अगर आप शॉपिंग करने जा रहे हो और आपको पता नहीं चल रहा है क्या बाय करूँ, ये करूँ, वो करूँ, तो आप जो डमी पे है क्लोथ्स वो आपको बाय करने चाहिए, क्योंकि डमी पे जो क्लोथ्स होंगे वो परफेक्ट मैच वाले ही क्लोथ्स होंगे।
मतलब ऐसे क्लोथ्स वो रखेंगे नहीं जिनको देख के आपको को, कोई अट्रैक्ट ना हो, तो वो क्लोथ्स आप ज़रूर बाय करें जो डमी पे है। तो गाइस ये टिप ध्यान रखें और इसको बहुत ज़्यादा आपको मतलब ये बहुत ज़्यादा काम लगेगी आपको, तो इस चीज़ इस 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 टिप को यूज़ करना ना भूलें। तो गाइज़ आज के लिए बस इतना ही। ये थे वो पांच टिप जिससे आप पाँच मिनट में ही सेक्सी दिख सकते हैं और अपना अट्रैक्टिव लेवल यहाँ से यहाँ तक ले जा सकते हैं। तो गाइज़ इस वीडियो को एंड करने से पहले मैं आपको एक मतलब आपको हाथ जोड़ के thank you कहना चाहूँगा कि आपकी वजह से मेरे टेन थाउजेंड व्यूज़ आ गए हैं वो मतलब कैरेटिन वीडियो में, और हम फाइव हंड्रेड सब्सक्राइबर्स के बहुत नियर है। तो guys thank you so much इतना सपोर्ट करने के लिए। आप ऐसे ही सपोर्ट करते रहना। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाइए पहले सब्सक्राइब कीजिए, वो लाल बटन को क्लिक कीजिए। और गाइस अगर आपने सब्सक्राइब कर दिया तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलना। तो guys see you next time, bye.